हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब उमीद करती हूं आप सब ठीक होंगे फ्रेंड्स आज हम बनाने जा रहे हैं बेल का शर्बद तो यह देखें यह मैंने बेल ले लिए दो यह बिल्कुल पके हुए बेल है ऐसे ऐसे आवा जाती है इसको ऐसे मारने से तो इसको हम वो डैपल भी बोल देते हैं तो इसका जो शर्बद होता है काफी अच्छा होता है हमारी हेल्थ के लिए तो हमें यह गर्मी में जरूर पीना चाहिए तो हम शर्बद बनाना स्टार्ट करते हैं इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर दीजी तोफ्रेंड्स बेल का शर्बद बनाने के लिए मैंने चार ग्लास शर्बद बनाना है तो मैं एक ही जो है बेल इसको यूज करूंगी दूसरा मैं रफ्रिजरेटर में रख लूँगी उसको मैं बाद में यूज करूँगी तो सबसे पहले हम इसको करेंगे उसको प्लिट्गे क्या अब कि techniques बसे पांगे कि कौा थे इसको माइने तो जिल को हमने कैसे करना हैrien कि यह दimmer दो behavior यह थो तो यह ऐसे तूट जाएगा यह देखें यह तूट गया ना ऐसे हमने दो तिन जगा से इसको ऐसे तोड़ लेना है यह देखें यह तूट गया है यह देखें अभी इसको अमने सारे को एक बरतन लेके उसमें निकालना है तो यह देखें मैंने इसको ऐसे ऐसे खोल लेना और चिलका निकाल लेना लग से और जो बीच वाला हिस्सा है उसको लग से निकालना ऐसे तोड़ते हुए यह बीच वाला हिस्सा है इसको मैंने सारे को अलग से निकाल लेना ऐसे तो अब यह देखें के लिए इसको एक बरतन में डाल लेंगे आप ले सकते हो जा कोई पतीला ले सकते हो उसमें डालेंगे हम इसको यह देखें अब इसको मैं जो बेल का निकाला था पीच वाला हिस्सा उसको मैं एक पतीले में डाल लूँगी ऐसे तो अब इसमें मैं मैयर करके चार ग्लास पानी के डाल दोंगी एक ग्लास अभी और डालेगा तो चार ग्लास हम पूरे पानी के डाल देंगे तो ये देखें मैंने चार ग्लास पूरे पानी के इसमें डाल दीए अब इसके बाद हम इस juice को जो हाथ से बनाएंगे इसको हमने ऐसे ऐसे इसमें ऐसे करना है मसलना अच्छे से थोड़ा टाइम लगेगा पर इसको हमने प्रॉपर लिया से इसमें मैश करना है हाथ से तो यह जो होता है जूस यह काफी हैल्दी होता है घर्मी में हमें जरूर पीना चाहिए क्योंकि इसकी तासीर ठंडी होती है और बेल जो होता है काफी डिजीज जो होती है उनको भी ठीक करता है स्पेशली हमारे पेट में कोई प्रॉब्लम हो इनसाइड हमारे कोई जखम वगरा हो जाए उनको भी ठीक करता है तो इसको हमने अच्छे से मैश कर लेना तो फ्रेंड्स मेरे से हाथ से अच्छे से मैश नहीं हो रहा था तो मैंने थोड़ सोचा कि कोई और वे जो है ड्मोते हैं तो मैंने इसको थोड़ा ब्लेंडर से आपके लेना उससे यह थोड़ा सा मिक्स होना शुरू है ए मैंने टीन से चार मिनिट तक कर लेना इसको तब थो यह देखें मैंने अच्छे से इसको मिक्स कर ले है अब मैंने एक बतन लिया और उससे मैंने यहां से शनी रख दिया अब अम इसको ऐसे देरे थोड़ा थोड़ा करके चान लेंगे यह देखें ऐसे हमने चन्नी में इसको हलाते हुए अच्छी तरह जो फाइन जूस है उसको चान के निकाल लेना है थोड़ा सा टाइम लगेगा और बहुत ही टेस्टी जूस बनेगा टेस्टी के साथ यह जूस बहुत हेल्दी होता है यह देखें इसे मैंने और डालूँगी और इसको खलाते हुए ऐसे अराम से निकाल लेंगे यह देखें मैंने सारा जूस तो है उसको चान लिया यह देखें कितना अच्छा जूस बनके त्यार हो गया अब इसमें हम आईस डाल देंगे तो फ्रेंट्स अब जे जूस बनके त्यार है पीने के लिए अभी मैं आपको ग्लासेज में डाल के दिखाती हूँ यहां मैंने जूस को चार ग्लासेज मेंडाल दिया देखें कितना सुंदर लग रहा है देखने में जितना सुंदर बनायें जूस उतना ही पीने में टेस्टी है आप इस ही तरीक्या से बेल का जूस बनाएं बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत ही इजी वे है ये इसमें कोई चीनी विकारा डालने की जुरूरत नहीं है वैसे ही बहुत टेस्टी होता है